हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आशीष मोटो में। आज रिव्यू करने वाले हैं entry level segment की एक ऐसी गाड़ी के बारे में जिसका स्टार्टिंग प्राइस चार लाख चौंसठ हज़ार एक्स शोरूम से शुरू हो जाता है। तो आज हम बात करने वाले हैं Renault Kwid 2022 के बारे में। कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे इसके एक्सटीरियर से लेकर इंटीरियर तक, इंजन, फीचर्स, then price के बारे में। एंड अभी फेस्टिवल का टाइम चल रहा है, बहुत सारे लोग कार लेना चाहते हैं, तो कम बजट में आप Renault Kwid ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके कलर ऑप्शन से। तो इसमें आपको fiery red, silver, bronze, Zanskar blue और कूल वाइट, ये कलर ऑप्शन देखने को मिलेंगे। एंड इसमें आपको dual tone कलर का भी ऑप्शन दिया जाता है। अगर वेरिएंट्स की बात की जाए तो यहाँ पे आपको R X L, R X L optional, R X T और क्लाइंबर, ये चार वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे। एंड अभी यहाँ पे R X T second top variant को देख रहे हैं, इसमें आपको ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों ही ट्रांसमिशन देखने को मिल जाते हैं। इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो Renault Kwid में आपको दो इंजन ऑफर किए गए हैं, आठ सौ सीसी और हज़ार सीसी। आठ सौ सीसी में पचपन बी एच पी की पावर और बहत्तर न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। वही हज़ार सीसी में आपको अड़सठ बी एच पी की पावर और इक्यानवे न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। माइलेज की बात की जाए तो बीस से बाईस किलोमीटर पर लीटर तक की माइलेज देखने को मिल जाती है। वारंटी की बात की जाए तो इसमें आपको दो साल और डेढ़ लाख किलोमीटर की वारंटी मिलती है रेनो की तरफ से। आप चाहें तो एक्सटेंड भी करवा सकते हैं। की की बात करें तो ऐसी कुछ आपको रिमोट की मिलने वाली जिसमें आपको लॉक अनलॉक के बटन, पीछे आपको रेनो का लोगो देखने को मिल जाता है। एंड जो दूसरी की है वो आपको नॉर्मल मिलेगी, वहाँ पे आपको रिमोट की ऑफर नहीं की जाती है। अब चलिए बात करते हैं गाड़ी के एक्सटीरियर से, फिर चलेंगे इसके इंटीरियर में और अंदर देखेंगे क्या कुछ फीचर्स ऑफर किए जा रहे हैं इसके आर एक्स टी वेरिएंट में। फ्रंट से स्टार्ट करें तो यहाँ पे आपको रेनो का बड़ा सा लोगो देखने को मिल जाता है क्रोम ट्रीटमेंट के साथ में। एंड ऐसी कुछ आपको ग्रिल मिलने वाली मैट ब्लैक फिनिश और क्रोम ट्रीटमेंट यहाँ पे दिया गया है। एंड सामने से देखने में काफी बढ़िया मस्कुलर एसयूवी ट्रांस लुक देखने को मिल जाते हैं। ग्रिल के बाद अब बात करते हैं गाड़ी के हेडलैम्प की, तो ऊपर आपको हेलोजन में डीआरएस की प्लेसमेंट देखने को मिल जाएगी, टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट, नीचे आपको हेलोजन हेडलैम्प्स ऑफर किए जा रहे हैं, दो बॉक्स आपको देखने को मिल जाते हैं, कोई फॉग लैम्प्स की प्लेसमेंट यहाँ पे देखने को नहीं मिलती है। एंड जब सामने बैठ के देखेंगे तो ऐसा कुछ फ्रंट फेस से नजर आता है ऑल न्यू Renault Kwid का। नीचे की लोअर ग्रिल जो कि मैट ब्लैक फिनिश में। गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की बात कर लें तो एक सौ चौरासी मिलीमीटर का ग्राउंड क्लियरेंस यहाँ पे दिया गया है। एंड यहाँ पे देखेंगे आपको टोइंग हुक का ऑप्शन मिल जाता है साइड में। तो बम्पर आपने देखा मैट ब्लैक फिनिश और बॉडी कलर पूरा बम्पर यहाँ पे दिया गया है। ऊपर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको सिंगल वाइपर देखने को मिलता है, डुअल वाइपर यहाँ पे नहीं दिया जाता है। रूफ की बात की जाए तो यहाँ पे आपको पावर एंटीना, इसमें आपको dual tone कलर का भी ऑप्शन दिया जाता है। फ्रंट प्रोफाइल के बाद आप चलते हैं साइड में और साइड से देखते हैं आर एक्स टी वेरिएंट को। तो यहाँ पे आपको 14 इंच के स्टील रिम ऑफर किए जा रहे हैं। रेनो की ब्रांडिंग भी आप देख सकते हैं यहाँ पे दी गई है, व्हील कवर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। एंड जो सस्पेंशन का ट्रेवल है इतना कुछ स्पेस यहाँ पे देखने को मिलेगा। अपोलो के टायर्स, व्हील कवर्स, यहाँ पे रेनो की ब्रांडिंग। टायर सेक्शन की बात की जाए तो एक सौ पैंसठ सत्तर आर चौदह का पूरा टायर सेक्शन देखने को मिलेगा। एंड व्हील्स के ऊपर आपको दी गई क्लैडिंग, यहाँ पे आपको टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट देखने को मिल जाती है।
अब बात करते हैं आउटसाइड रियर व्यू मिरर की, तो ऐसे कुछ आपको सिल्वर फिनिश के साथ मिरर ऑफर किए जा रहे हैं। बॉडी कलर यहाँ पे नहीं दिए गए एंड ये इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल है। गाड़ी के अंदर बैठ के आराम से आप इनको एडजस्ट कर सकते हैं। फोल्ड आपको मैनुअली करना पड़ेगा। एंड ये जो डोर वाइजर देख रहे हैं ये एसेसरीज का पार्ट है। अब बात करते हैं इसके डायमेंशंस की, तो सैंतीस सौ इकतीस एम एम इसकी लेंथ है, पंद्रह सौ नवासी एम एम इसकी विड्थ है और चौदह सौ चौहत्तर एम एम आपको हाइट देखने को मिल जाती है। टर्निंग रेडियस की बात की जाए तो 4.9 मीटर आपको टर्निंग रेडियस देखने को मिलेगा। गाड़ी के व्हील बेस की बात करें तो 2422 एम एम का व्हील बेस यहाँ पे दिया गया है। अभी यहाँ पे वन लीटर इंजन को देख रहे हैं, उसकी बैजिंग भी आपको डोर पे देखने को मिल जाती है। मैट ब्लैक फिनिश में डोर हैंडल्स, बी पिलर बोला ब्लैकआउट। अब चलते हैं रियर में और रियर से देखते हैं आर एक्स टी वेंट को। यहाँ पे आपको ऐसा कुछ आपको फ्यूल फिलर कैप दिया। कैपेसिटी की बात करें तो 28 लीटर की आपको फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। रियर व्हील्स में आपको ड्रम और फ्रंट व्हील्स में आपको डिस्क ब्रेक दिए गए हैं एंड पीछे भी प्रॉपर आपको क्लैडिंग देखने को मिलेगी। रियर से देखेंगे तो काफ़ी आइकॉनिक से लुक्स यहाँ पे दिए गए हैं। यहाँ पे आपको हाई माउंट स्टॉप लैम्प, कोई डिफॉगर वगैरह नहीं मिलता आपको। यहाँ पे आपको रेनो की ब्रांडिंग, रेनो का लोगो देखने को मिल जाता है। उसी के अंदर आपको रिवर्स पार्किंग कैमरे की प्लेसमेंट दी गई। यहाँ पे आपको क्विड की बैजिंग देखने को मिल जाती है। यहाँ पे आपको रेनो की बैजिंग दी गई है। टेल लैम्प्स की बात करें तो ऐसे कुछ आपको हेलोजन टेल लैम्प्स ऑफर किए गए हैं। टर्न इंडिकेटर की प्लेसमेंट और रिवर्स लाइट की प्लेसमेंट भी आपको इसी में देखने को मिल जाएगी। जब आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर्स, बम्पर में आपको तीन रिवर्स पार्किंग सेंसर्स दिए गए हैं। तीन पॉइंट्स आप देख सकते हैं। मैट ब्लैक फिनिश और बॉडी कलर पूरा बम्पर यहाँ पे दिया गया है। अब चलिए इसका बूट ओपन करते हैं। तो आप अपनी की से या फ्रंट कैबिन में दिए गए लीवर से अपने बूट को एक्सेस कर सकते हैं। अगर स्पेस की बात की जाए तो इसमें आपको 279 लीटर का बूट स्पेस ऑफर किया जाता है। थोड़ा सा लोडिंग लिफ्ट है। नीचे की बात की जाए तो यहाँ पे आपको ऐसा कुछ स्टील मिलने वाला है स्पेयर व्हील टूल किट के साथ में। पूरा स्पेस आप देख सकते हैं। ये दी गई यहाँ पे पार्सल ट्रे एंड इन लीवर के थ्रू आप अपनी सीट को फोल्ड कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट फोल्डेबल सीट्स हैं। फैब्रिक की सीट्स यहाँ पे दी जा रही हैं। ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड का व्यू, उसको आगे कवर करेंगे। अब चलिए बूट को करते हैं बंद और चलते हैं रियर सीट्स पे और rear seating comfort, leg room, head room पूरा बैठ के अच्छे से चेक करते हैं। तो यहाँ पे आपको मैट ब्लैक फिनिश में डोर हैंडल्स। अगर डोर ट्रिम की बात की जाए तो फुल ब्लैक फिनिश में डोर ट्रिम दिया गया है। यहाँ पे आपको डोर ओपनर, यहाँ पे आपको विंडो के कंट्रोल्स, लॉक अनलॉक का बटन, कोई स्पीकर की प्लेसमेंट आपको नहीं मिलती रियर डोर में। एंड रियर कैबिन की बात की जाए तो ऐसे कुछ आपको पूरा सीटिंग अरेंजमेंट, दो हेडरेस्ट दिए गए जिनको आप एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। अभी इसमें सीट कवर लगे हुए हैं, इसमें आपको फैब्रिक की सीट्स मिलती हैं। अब चलिए अंदर बैठते हैं और अंदर से बैठ के पूरा लेग रूम चेक करते हैं। तो अंदर बैठने के बाद इतना कुछ लेग रूम आपको मिलने वाला है। स्पेस तो बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है एंड कोई एसी इवेंट्स वगैरह नहीं मिलते हैं। एंड अंदर पूरे इंटीरियर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको ग्रैब हैंडल, दो हेडरेस्ट जिनको आप परचेस कर सकते हैं। पीछे आपको दी गई parcel tray, rear seat belt rear passengers के लिए।
फ्रंट डैशबोर्ड की बात की जाए तो फुल ब्लैक फिनिश में डैशबोर्ड दिया गया है, लेकिन सेगमेंट के हिसाब से काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। क्विड की बैजिंग देखने को मिल जाती है। सामने की तरफ आपको 8 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलेगा। और अभी देख रहे हैं आप मैनुअल ट्रांसमिशन को, ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन है आपके पास। आप चलते हैं फ्रंट ड्राइवर सीट पे और सारे फीचर्स कवर करते हैं एक एक करके। तो यहाँ पे आपको मैट ब्लैक फिनिश में डोर हैंडल दिए गए हैं। अगर डोर ट्रिम की बात करें तो रियर की तरह आपको फ्रंट में भी फुल ब्लैक फिनिश में डोर ट्रिम दिया गया है। कोई स्पीकर की प्लेसमेंट आपको फ्रंट डोर में भी देखने को नहीं मिलती। डोर ओपनर, यहाँ पे आपको लॉक अनलॉक का बटन, पावर विंडो के कंट्रोल्स आपको सेंटर कंसोल में देखने को मिल जाते हैं। बोतल होल्डर यहाँ पे दिया गया है। फ्रंट कैबिन की बात की जाए तो ऐसा कुछ आपको पूरा सीटिंग अरेंजमेंट मिलने वाला है। अभी इसमें सीट कवर लगे हुए हैं। आगे के जो दो एडजस्ट उनको भी आप एडजस्ट नहीं कर सकते। ये इसका फ्रंट डैशबोर्ड जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। अभी यहाँ पे लगे हुए हैं सीट कवर्स because ये डिलीवरी के लिए रेडी खड़ी हुई है। एंड यहाँ से रिक्लाइन कर सकते हैं अपनी सीट्स को। नीचे फ्यूल कैप खोलने का लीवर, बूट खोलने का lever, manual ABC pedals and यहाँ से आप अपना बोनेट ओपन कर सकते हैं। हेडलाइट लेवलर, ORVM को एडजस्ट करने के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको एसी के वेंट्स दिए गए हैं। अब बैठते हैं फ्रंट ड्राइवर सीट पे और सारे फीचर्स कवर करते हैं। तो ड्राइवर सीट पे बैठने के बाद ऐसा नजर आने वाला है आपको फ्रंट डैशबोर्ड। गाड़ी को ऑन करते दिखाते हैं आपको इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। तो यहाँ पे आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलेगा। बीच में बड़ी सी एमआईडी देखने को मिल जाती है जिसमें आपको स्पीडोमीटर सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। राइट साइड आपको मिल जाता है fuel gauge, temperature gauge and left side आपको दिया गया आरपी मीटर। एंड इस लीवर के थ्रू आप अपनी एमआईडी को कंट्रोल कर सकते हैं। Trip A, trip B, mileage, range, सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से देख सकते हैं। क्लस्टर के बाद अब बात करते हैं गाड़ी के स्टीयरिंग की। तो ऐसे कुछ आपको सर्कुलर शेप में स्टीयरिंग मिलने वाला है। ये जो लेदर रैप देख रहे हैं ये एसेसरीज का पार्ट है। एंड यहाँ पे आपको रेनो की ब्रांडिंग, रेनो का लोगो देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे आपको कोई भी एडजस्टमेंट देखने को नहीं मिलेगा। एंड स्टीयरिंग के पीछे आपको वाइपर के कंट्रोल्स, राइट साइड आपको दिए गए हेडलैम्प्स के सारे कंट्रोल्स। स्टीयरिंग के बाद अब बात करते हैं गाड़ी के सेंटर कंसोल की। तो ऊपर आपको एसी के वेंट्स, ग्लॉसी ब्लैक फिनिश, यहाँ पे आपको 8 इंच का टच इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया जा रहा है जिसमें आपको एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले सबको सपोर्ट करता है। इसमें आपको दो स्पीकर ही देखने को मिलेंगे जो कि आपको फ्रंट डैशबोर्ड में दिए जाते हैं। बहुत सारी सेटिंग्स यहाँ पे दी गई हैं, नॉब्स वगैरह मिल जाते हैं, वॉइस कंट्रोल के बटन, यहाँ पे आपको हैजार्ड का बटन दिया गया है एंड लॉक अनलॉक का बटन एंड पावर विंडो के कंट्रोल्स आपको सेंटर कंसोल में देखने को मिलते हैं। नीचे आपको मैनुअल एसी के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको 12 वी का चार्जिंग पोर्ट एंड उसी के बगल में आपको यहाँ पे यूएसबी और ऑक्स का पोर्ट दिया गया, कुछ स्पेस, दो कप होल्डर एंड अभी देख रहे हैं 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन को, ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन है आपके पास। एंड उसी के बगल में आप देखेंगे यहाँ पे आपको मैनुअल हैंड ब्रेक, उसी के नीचे आपको कुछ स्पेस। ग्लव बॉक्स की बात की जाए तो अच्छा खासा स्पेस आपको ग्लव बॉक्स में भी देखने को मिल जाता है। एंड डैशबोर्ड में देखेंगे आपको क्विड की बैजिंग देखने को मिल जाती है। दो एयरबैग्स यहाँ पे दिए गए, उनकी बैजिंग भी आप देख सकते हैं। ऊपर की बात की जाए तो यहाँ पे आपको कोई वैनिटी मिरर नहीं मिलता है दोनों साइड।
यहाँ पे आपको लाइट के कंट्रोल्स, यहाँ पे आपको माइक की प्लेसमेंट, यहाँ पे आपको manual day night IRVM and visibility भी आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिल जाती है Renault Kwid में। अब चलिए गाड़ी को ऑफ करते हैं, बात करते हैं इसके सेफ्टी फीचर्स और प्राइसिंग की। तो इसमें आपको ABS with EBD, central locking, power door locks, child safety locks, seat belt warning, engine immobiliser, crash sensor, anti theft device, speed alert और इसमें आपको दो एयरबैग्स दिए जाते हैं। अब बात करते हैं मेन चीज़ इसकी प्राइसिंग की। तो अभी देख रहे हैं आर एक्स टी वेरिएंट को पाँच लाख चौंतीस हज़ार रुपये इसका एक्स शोरूम प्राइस है। ऑन रोड Lucknow की बात की जाए तो छः लाख ग्यारह हज़ार रुपये का आपको ये ऑन रोड Lucknow पे आता है। वही आप इसको ऑटोमेटिक में लेते हैं तो पाँच लाख नवासी हज़ार रुपये इसका एक्स शोरूम प्राइस है। ऑन रोड Lucknow की बात करें तो छः लाख इकसठ हज़ार रुपये का ये आपको ऑन रोड Lucknow पे जाता है। तो ये थी Renault Kwid अपने सेगमेंट की एंट्री लेवल कार। कैसी लगी आपको नीचे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अगर आपका बजट पाँच से छः लाख रुपए तक का है तो आप Renault Kwid पे जा सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आपके लिए कार से रिलेटेड वीडियो मैं लाता रहता हूँ। तो मैं आशीष मिलता हूँ नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।